Dopamine का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Dopamine जो है वो एक तरीके का न्यूरोट्रांसमीटर होता है, यानी कि हमारे दिमाग तक और दिमाग से शरीर के अलग अलग अंगों तक जो संकेत पहुंचाने वाला जो एक तरीके का केमिकल होता है, केमिकल मैसेंजर होता है, उसको हम Dopamine कहते हैं। तो ये एक तरीके का आप हार्मोन भी समझ सकते हैं इसे, या एक तरीके का जो केमिकल होता है जो हमारे शरीर के अलग अलग हिस्सों तक और दिमाग के बीच में जो है सिग्नल्स को ट्रांसमिट करता है। यानी कि dopamine is a neurotransmitter which is a type of chemical messenger that transmits signals in the brain and other areas of the body. यानी कि Dopamine जो है वो, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि दिमाग तक या दिमाग से दूसरे अंगों तक सिग्नल पहुंचाने का काम करता है। It plays a crucial role in functions including mood regulation, motivation, reward and movement. यानी कि ये जो है हमारे शरीर में बहुत अहम रोल निभाता है। इससे हमारा मूड का रेगुलेशन होता है, यानी मूड अच्छा होना है, बुरा होना है, वो सब ये इसी से होता है। मोटिवेशन भी इससे प्रभावित होती है, रिवॉर्ड और मूवमेंट, सारी चीज़ें जो है हमारे शरीर की जो इस तरीके की मैसेजिंग वाली हैं वो इस Dopamine से ही रेगुलेट होती है, यानी कि इसी से हमारे शरीर में जो है सारे सिग्नल ट्रांसमिट होते हैं। और Dopamine का जो लेवल है अगर वो ज़्यादा हो तो भी दिक्कत है, कम हो तो भी दिक्कत है। और इसके बारे में और अधिक पढ़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। यह जानकारी हमने आपको सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ से दी है या इंफॉर्मेशनल पर्पज़ से दी है। हम किसी भी प्रकार की कोई भी मेडिकल सलाह इस चैनल पर नहीं देते हैं, ना ही हमने इस वीडियो में आपको किसी प्रकार की कोई मेडिकल सलाह दी है। यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ शैक्षणिक उद्देश्यों से बनाया गया है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।